Hello friends, hi, my name is Rotha, Rotha Jealous is my name. So finally JEE Mains तो हमने दे दिया, रिजल्ट भी आ गया, रैंक भी पता चल चुकी है, लेकिन अब क्या, व्हाट नेक्स्ट, और अब हमें करना क्या है, कौन कौन सी काउंसलिंग अटेंड करना है, तो सारी चीजों को एक ही वीडियो में मैं बता देता हूं कि jee mains देने के बाद अब आपको कौन-कौन सी काउंसलिंग अटेंड करना है और कौन-कौन सी काउंसलिंग jee mains के आधार पर होती है, कौन-कौन से कॉलेजेस मिल सकते हैं और कौन से कॉलेजेस एक बेटर ऑप्शन होंगे। एक ही वीडियो में सारी चीजों को समझेंगे। चलिए शुरू करते हैं। तो वीडियो को पूरा जरूर देखना है, तभी आपको समझ में आएगा, क्योंकि इस वीडियो में सारा एक सारांश हम आपको दिखा देंगे। तो jee mains हमने दिया, मतलब एक ऐसा एग्जाम जो हम इंजीनियरिंग के लिए देते हैं, इसमें हमारी एक्स वाई जेड जो भी रैंक है उस रैंक के आधार पर ही आपको कॉलेजेस मिलेगा। लेकिन अब यहां पर स्टेट टू स्टेट और आपका प्रेफरेंस चॉइस के आधार पर आप अलग-अलग जगहों पर अलग-अलग कॉलेजेस को इसको देख सकते हो। जैसे कि अगर हम बात करें एनआईटीज, अगर मान लीजिए मुझे, अ, josaa counselling अगर हम अटेंड करते हैं तो josaa counselling के थ्रू आपको एनआईटीज, ट्रिपल आईटीज, जीएफटीआईज और आईआईटीज ये ऑप्शंस मिल जाएंगे, राइट। अब एनआईटीज में भी क्लोजिंग रैंक इतनी इतनी गई है इस इस एनआईटीज की, ये आप देख सकते हो। हालांकि ब्रांचेस वाइज यहां पर हमने नहीं दिया, वीडियो काफी बड़ा हो जाएगा, एक रफ आइडिया आपको हमने यहां पर बता दिया, राइट। अगर जैसे अगर हम बात करें एनआईटी रायपुर पचहत्तर हजार भी गई है, एनआईटी दुर्गापुर 86,000 भी गई, तो इस रैंक के अंदर आपको कॉलेजेस मिल जाएंगे। बट अगेन कॉलेजेस मिल जाएगा, ब्रांच आपको मनपसंद नहीं मिलेगी, ब्रांच से कंप्रोमाइज करना होगा। तो अगर आपका कॉलेजेस का प्लान है तो एक रफ आइडिया आप यहां से लगा लीजिए कि आपको अगर ये प्लान कर रहे हो इस रैंक में, अब आपने एनआईटी भोपाल कहा तो पचपन हजार की रैंक में आपको एनआईटी भोपाल मिल जाएगा, लेकिन कौन सी ब्रांच मिलेगी? सबसे लास्ट पिछली ब्रांच की बात कर रहा हूं, मेटलर्जिक जैसी ब्रांच। अब आप सिविल मैकेनिकल ब्रांच पच्चीस हजार, तीस हजार, सी एस ब्रांच पंद्रह हजार के अंदर क्लोज हो जाएगी, बारह हजार में। So make sure this thing, right. So हमने जो आपको आइडिया दिया है ये एक ये बताया है कि भाई साहब इस रैंक तक कॉलेज मिल जाएगा, ब्रांच नहीं मिलेगी, कंफ्यूज नहीं होना। चलो नेक्स्ट चलते हैं। इसी तरह से ट्रिपल आईटी, ट्रिपल आईटी आपको मिल जाएगा, कल्याणी हो, कोटा हो, ग्वालियर हो, तो अगर आप प्लान कर रहे हो तो बीस हजार, बाईस हजार तक की रैंक में, राइट। ट्रिपल आईटी अगर आप जबलपुर की बात कर रहे हो तो ठीक है साठ इकसठ हजार की रैंक में, सारी चीजों को आप समझ लीजिए। इसी तरह से जीएफटीआई से देखो, जीएफटीआई की इतनी ज्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है और बच्चा कई बार इसको मांगता भी नहीं है, राइट। कई जी अच्छे भी नहीं है, मतलब उनका प्लेसमेंट और अगर हम बात करें एवरेज भी तो बहुत कुछ खास नहीं है। बिट मिश्रा वगैरह का नाम सुना होगा क्योंकि ये वाकई में काबिल तारीफ है, अच्छा कर रहा है, बट बाकी का मैं रेफरेंस भी देना नहीं चाहूंगा। तो यहां पर भाई साहब अगर हम बात करें, लाखों में रैंक जा रही होती है, लाखों में ये मिल जाते हैं, जैसे आप देख रहे हो दो लाख, ढाई लाख, राइट, सात लाख में मिल गया ये, राइट। सो अब यहां पर सात आठ आठ लाख में मिल रहे हैं जीएफटीआई, जोसा की काउंसलिंग थ्रू होगा। अब कुछ और जो काउंसलिंग है अलग अलग स्टेट से, मान लो आपको दिल्ली के कॉलेजेस लेना है, तो अब दिल्ली में कॉलेजेस लेने के लिए दो तरीके, एक तो आईपीयू दिल्ली, राइट, इंद्रप्रस्थ नाम सुना होगा, तो वो काउंसलिंग आप अटेंड करोगे। दूसरी होती है जैक दिल्ली, राइट। तो जैक दिल्ली के थ्रू छह कॉलेजेस मिलते हैं, पांच छह कॉलेजेस मिलते हैं, राइट। और इसी तरीके से आईपीयू दिल्ली भी आप देखें कई सारे कॉलेज ले सकते हो, जैसे महाराजा अग्रसेन, महाराजा सूरजमल, ये तमाम कॉलेज उसके थ्रू मिलते हैं। और अगर हम यही बात करें जैक दिल्ली की, तो इसमें इंदिरा वुमेन जो कॉलेजेस है, नेताजी सुभाष चंद्र बोस इसी के थ्रू मिलेगा, ट्रिपल आईटी देखिए यहाँ पर, डीटीयू इसी के थ्रू मिलेगा, एनएसयूटी नाम नेताजी सुभाष चंद्र बोस के नाम से भी जानते हैं इसको, ट्रिपल आईटी दिल्ली इसी के थ्रू मिलेगा, ये वोमेन के लिए है इंदिरा गांधी के नाम से, राइट। ये आ, कहीं ना कहीं आपको इंटरप्रेन्योरशिप से रिलेटेड है, अभी नया नया जुड़ा हुआ है, तो इसको भी आप देख सकते हो। ये पांच छह कॉलेजेस हैं जो इसके थ्रू मिलते हैं। जैक चंडीगढ़, राइट, तो ये भी जेई मेन का ही स्कोर कार्ड एक्सेप्ट करता है, बट काउंसलिंग भाई साहब कह रहे हैं कि हम अपनी अलग करेंगे। तो जैक चंडीगढ़, अगर चंडीगढ़ में आपको ये कॉलेज चाहिए, यूआईटी चंडीगढ़ चाहिए या होशियारपुर चाहिए, तो आप एग्जाम कोई नहीं देना है, लेकिन इसकी काउंसलिंग अटेंड करना है। इसकी काउंसलिंग के लिए जो डेट होगी, जो प्रोसेस होगी, उसको करना है। और उस सब के लिए इस चैनल को बस सब्सक्राइब कर रहना, मेरे साथ बने रहना, आपको सारी चीजें बताई जाएंगी। और नीचे Profile Analysis Form हमने दे दिया है, उसको आप जब भरोगे तो आपको बता दिया जाएगा, भैया देखो तुम्हारे प्रोफाइल के हिसाब से, क्योंकि हर बच्चे की अलग अलग प्रोफाइल होगी, राइट, तुम्हारी प्रोफाइल के हिसाब से ये भैया कॉलेजेस हैं, ये बेस्ट कॉलेजेस हैं, अब तुम्हारी मर्जी उनको चूज करना नहीं करना, तो वो सारी चीजें तुम्हें बता दी जाएंगी। Again doctor S S Bhatnagar, right, CCET Chandigarh, ये तमाम कॉलेजेस हैं, इनकी क्लोजिंग एक लगभग लगभग ये हमने बता भी दी है कि यहां यहां तक जाती है। आईपीयू दिल्ली इंद्रप्रस्थ के, राइट, सो अब जैसे हमने महाराजा अग्रसेन की बात करी थी, महाराजा सूरजमल की बात करी थी, यूएसआईसीटी कॉलेज भी है, इसको भी देख सकते हैं, यूएसएआर भी है, बीपीआईटी है, राइट। सो ये से तमाम कॉलेज अगर आप प्लान कर रहे हो दिल्ली में लेने का, तो एक तो हमने बताया था कि जैक दिल्ली दीजिए भाई साहब। अब अगर आप जैक दिल्ली नहीं चाहते हो तो आप क्या दीजिए, आईपीयू दीजिए, आईपीयू की काउंसलिंग करिए। तो दिल्ली में कॉलेज लेना है तो दो ही तरीके, राइट। अब इसके अलावा तीसरा एक और तरीका है, वो है डायरेक्ट यूनिवर्सिटी, जो कहीं ना कहीं दिल्ली एनसीआर में ज्यादातर कॉलेज है, उनकी काउंसलिंग यूपीएसईईसी से भी होती है, यूपी की, राइट, क्योंकि यूपी में आता है। तीसरा है कि जैसे जेपी हो गया, जेपी, राइट। अब जेपी नोएडा है तो यहाँ पर जेपी नोएडा खुद की काउंसलिंग करा रहा है, इसीलिए शारदा है, अमीठी है, लवली है, कोई भी एक्स वाई जेड हो, उनकी अलग अलग काउंसलिंग होती है। तीन चार तरीके हो गए। अब अगर आप एमपी के कॉलेजेस का प्लान कर रहे हो तो एमपीडीटी देना पड़ेगा, राइट। उस एमपीडीटी में क्लोजिंग लगभग ये, ये जाती है इन इन कॉलेज, SGSITS इतनी इतनी गई है, लेकिन SGSITS में चालीस हजार की रैंक पर क्लोज हो जाता है सीएस, आईटी भी पचास के अंदर हो जाएगा, इसी जैसी ब्रांच साठ के अंदर, राइट। सो यहां पर आपको ये समझना पड़ेगा, मैकेनिकल सिविल एक लाख के अंदर क्लोज, और इसी तरह से डीएवी भी है, राइट। अगर हम इसकी बात करें तो आपको एक लाख डेढ़ लाख के बाद कोई मिलेगा ही नहीं, डेढ़ लाख की रैंक में कोई ब्रांच नहीं मिलेगी। सो मेक श्योर करो कि यहां पर एमपीडीटी जो है, हमने यहां पर जो क्लोजिंग बताई है ये लास्ट बिल्कुल पिछली ब्रांच बताई है। तो SGSITS में क्या है, एक भाई साहब बायोमेडिकल ब्रांच है, वो बहुत कट ऑफ नीचे जाता है, उसका हमने बता दिया रफ कि अगर आप कॉलेज लेना चाहते हो, ब्रांच की बात नहीं हो रही, अगर आप भैया कॉलेज टारगेट कर रहे हो तो देखो इस रैंक पे मिल जाएगी। तो यहाँ पर SGSITS, DAVB, फिर जेईसी बच्चे, फिर MITS, फिर RGPV, फिर उज्जैन, फिर सती, फिर BU, फिर रीवा, फिर सतना, फिर इंदिरा सागर, इस तरह के कॉलेजेस को देख रहे होते हैं। तो आप ये लिस्ट देख लीजिए अपनी लिस्ट में, अगर आपकी लिस्ट में ये कॉलेज है, या तो आप अपनी लिस्ट में इन कॉलेजेस को रख लीजिए। अगर आपकी लिस्ट में ये कॉलेजेस है तो फिर आपको कौन सी काउंसलिंग करनी पड़ेगी, एमपीडीटी की काउंसलिंग, रीप काउंसलिंग राजस्थान, राइट, राजस्थान की काउंसलिंग है, ये भी jee mains ही दे रहा है, लेकिन काउंसलिंग राजस्थान के कॉलेजेस के लिए ये आपको करनी पड़ेगी। अब इन सारी स्टेट की काउंसलिंग में एक बेनिफिट ये होता है, जो बच्चे उस स्टेट के हैं उनको तो जबरदस्त बेनिफिट मिलता है, क्योंकि कई कई स्टेट में 90% सीटें तक रिजर्व होती हैं उसी बच्चों के लिए। बाहर वालियों के लिए बड़ा मुश्किल हो जाता है, क्योंकि पाँच परसेंट दस परसेंट कहीं ना कहीं मिलता है, लेकिन वो सिर्फ गवर्नमेंट में, प्राइवेट में नहीं। अगर आप प्राइवेट कॉलेज देख रहे हो तो कोई दिक्कत नहीं। REAP counselling, right, MBM engineering college, अगर आप इसको चाहते हो तो देख सकते हो। University teaching department, RTO Kota, बहुत सारे कॉलेजेस हैं राजस्थान के। अगर आप प्लान कर रहे हो इंजीनियरिंग कॉलेज अजमेर, तो आपको रीप काउंसलिंग देनी पड़ेगी। यूकेटीयू, जैसे यूपीएसडब्ल्यू होता है उत्तर प्रदेश का, इसी तरह से उत्तराखंड के लिए यूकेटीयू कॉलेजेस है, राइट। सो आप यहाँ पर college of technology Patnagarh, right, इसको देख सकते हो, APJ Abdul Kalam institute, right. तो ये तमाम कॉलेज अगर आप उत्तराखंड में देख रहे हो तो आपको यूकेटीयू काउंसलिंग करनी पड़ेगी। एग्जाम नहीं देना है, काउंसलिंग करना है। एग्जाम तो आपने दे दिया है, jee mains के आधार पर ही होगा। यूपीटीयू काउंसलिंग यूपी के तमाम कॉलेजेस के लिए यूपीटीयू हो गए, वो भले आईआईटी हो, केएनआईटी हो, बुंदेलखंड हो, या फिर आपका आईआरटी इलाहाबाद हो, आरईसी के सारे, आरईसी बांदा, अंबेडकर नगर, ये तमाम कॉलेजेस इसी के थ्रू मिलेंगे। और प्राइवेट कॉलेजेस भी, अजय कुमार गर्ग, जेएसएस, जीएल बजाज, आईएमएस गाजियाबाद या एक्सवाईजेड और कोई एबीईएस, राइट। तो आप जितने भी कॉलेजेस देखेंगे वो सारे के सारे इसी के थ्रू मिलेंगे। सो मेक श्योर, अब आरईसी के जितने कॉलेजेस हैं देखिए, मणिपुरी, आजमगढ़, राइट, या बांदा, ये तमाम कॉलेज इसी के थ्रू मिलेंगे। जीएनओटी, राइट, या एमआईईटी, केआईईटी, कृष्णा, ये तमाम कॉलेजेस यूपीटीयू काउंसलिंग के थ्रू मिलेंगे। अब यहां पर इसी के बाद अगर हम बात करें तो और भी कोई कॉलेजेस हैं, यूनिवर्सिटीज है जो jee mains का स्कोर कार्ड डायरेक्टली एक्सेप्ट करती हैं, बट वो साथ ही साथ अपना खुद का एग्जाम भी देती हैं। और कुछ स्टेट भी है, जैसे महाराष्ट्र एमएसटी सीटी है, तो महाराष्ट्र ने कहा कि भाई साहब देखो, अब कुछ कॉलेजेस के लिए 90% सीटें तो हम अपने ही एग्जाम से देंगे, एमएसटी सीटी से देंगे, अपनी ही काउंसलिंग कराएं, ठीक है, लेकिन 10% 15% सीटें हम jee mains वालों को भी दे देते हैं। तो कुछ कॉलेजेस ने, कुछ स्टेट ने क्या कर रखा है कि कुछ परसेंट jee mains वालों को दिया है, बाकी अपना खुद का करा रहे हैं। बट मोटा मोटा यहां पर अगर हम बात करें, ये तमाम कॉलेजेस थे, राइट, ये तमाम काउंसलिंग थी जो jee mains के आधार पर होती है। अब करना क्या है, आपको प्रोफाइल अपनी हमें बताना है, Profile Analysis Form भरना है। इसके बाद हम आपको सारे ऑप्शंस बता देंगे कि आपकी प्रोफाइल के हिसाब से this would be the better option. Thank you very much, thanks a lot.
I hope you like this video.
For more such videos, keep watching our channel.
And do not forget to like, share and subscribe.